8 नवंबर को दिल्ली के द्वारा आंसर क्यू के मामले की सुनवाई की गई, लेकिन यह सुनवाई आखिरी ना हो के बस इस केस के एक प्रोग्रेस के रूप में ही देखी जा रही है। इसमें कुछ प्रोग्रेस जो हुए हैं कुछ इस प्रकार है। रिस्पोंडेंट के द्वारा जो है एक एफिडेविट फाइल रिप्लाई के रूप में कर दिया गया है तथा इसका एक कॉपी जो है पेटिशनर्स को भी दे दिया गया है। अब पेटिशनर्स इसको अच्छे तरीके से अध्ययन करने के बाद एक रिजॉइंडर फाइल करेंगे और यह रिजॉइंडर जब तक यह फाइल नहीं हो जाता है तब तक अगली हियरिंग हो भी नहीं पाएगी। और इस तरह से कुल मिला के अब नेक्स्ट हियरिंग जो होने वाली है वह सात दिसंबर को होगी। तो इस प्रकार केस जो है अभी भी एफिडेविट, रिजॉइंडर, काउंटर इन्हीं माध्यमों से होते हुए धीरे धीरे रेंगते हुए आगे बढ़ रही है और अभ्यर्थियों को अधिक उम्मीद जो है दिल्ली हाई कोर्ट से अधिक है। इसमें भी आंसर की का ही मुद्दा उठाया गया है तथा इसकी भी सुनवाई अगले दिसंबर में ही होने वाली है। अब कुल मिला के दिसंबर में ही पता चलेगा कि क्या आंसर की यूपीएससी इमीडिएटली एग्जाम के तुरंत बाद जारी करेगी या फिर नहीं। तब तक के लिए अभ्यर्थियों को दिसंबर के कोर्ट के हियरिंग का इंतज़ार करना होगा। और जैसा कि सभी को उम्मीद लगी हुई है कि यूपीएससी समय से ही आंसर क्यू आप जारी करेगी, जैसा कि बहुत सारे इसके विशेषज्ञ और जानकार बताते हैं, तथा दिल्ली हाई कोर्ट के न्यायमूर्ति ने भी इस विषय में काफ़ी बातें लिखी हैं। तो कुल मिला के कोर्ट का मामला है, कोर्ट ही इसे डिसाइड करेगी और दिसंबर का माह में यह पूरी तरीके से लगभग संभवतः तय भी हो जाए। तब तक के लिए बस आप अपनी पढ़ाई जारी रखें।